प्रदेश की समझ राश्री पदादिकारिगर दिल्दी प्रदेश की प्रदेश अधर्ष पहल सुखा जी इस सभागार के उबस्ति बड़ी संथा में पत्रिकार बन्दों मेरे खाईयों में हमारी पहने पत्रिका का रिमोचन हम सब पहनों ने मिलकर ये सोचा कि भारती जन्ता पार्टी की अपनी पत्रिका निकलती है लेकिन हम बहने भी वर्ष हट कोईने कोई कारिक्र करते है बहिला मोचा की बहने सभी कारिक्रमों में चाहे वो संधर्षाद्मक हो सभी कारिक्रमों को संपन्य करती है और उन बहनों को भी इस पत्रिका के बाधें से देश में जानने का मौका मिलेगा उनके क्रिया कलापों से लोग आउगर्ष हो सकेगे ये एक प्रोचसाहन का भी बात्यम है मुशे रखता है कि हम लोगों ने एक कोशिश की है इस पत्रिका में हम लोगों ने कुछ इस्थाइक इस्तम रखे है बंदुआ आप इस सभागार को देख रहे होंगे इस सभागार में चारो तरफ जो ये पोस्टर लगे हुए ही उसमें कवर पीछ है एक तरफ पीछे में जो हमारे करनाटक की बहने हैं वो आंगोलन में रथ हैं उनके फोटोग्राफ से जो इस्ताइ इस्तμभ हैं उसमें फोटो आप डबन्थ कन्यापीन हत्या से संबन दित है और हर बार एक चुक्छ के ये मासिक पत्रिका है हर माह ये पत्रिका निकलेगी और इसमें हम लोगों ने कुछ इस्ताइ इस्ताइ इस्तम के तहर आपकी पाती, photo-op-the-man-th रखा हुआ है बेहनों हम लोगों ने ये कोशिश की है ये पहली कोशिश है मैं दीदी को ये बताना चाहती हूँ कि हम लोगों ने ये पहली कोशिश की है इसलिए निश्टित तौर पर इस पर तुटी होगी हम लोगों ने जो अपनी तरब से प्रयास किया है उन प्रयासों में अगर कही तूटी है तो मैं आप सबसे भी छहमा प्रार्थी हैं और कोशिश करेंगी कि हम अगली बार उस तूटी को दूर करके और भी बहतर से बहतर प्रयास करके एक अच्छी दिशा में हम आगे बढ़ें यह हमारी इमानदार कोशिश है बेहनों आज यह हमारी बेहनी पद्रिका का विमोचन मेरी हार्दिक इक्षा थी क्योंकि हमने जब राजमीती की शुरुवाट की तो हमने जिन्हें देखा और जिनसे हमने हमेशा प्रेणना लिया है और जिनको राजमीती में हम अपना आगर्श मानते हैं हमने उनसे ही हमारी इस पद्रिका का विमोचन वह हमारी इहार्दिक इक्षा थी आज दीदी यहां तक चलकर आई है और उनका बहुत आशेवाद हम लोगों को रहा है कभी ने हम लोगों ने बोलने में कोता ही की है तो विश्यों पर क्या कहना है कितना कहना है किस अंगाज में कहना है यहां तक उनका मारुद्रशन मिला है मैं उन्हें बार बार परणाम करती हूँ और हमेशा उनका आशेवाद की कामना करती हूँ और उनसे अंग्रोद करती हूँ कि आश की इस पद्रिका का वो भी मोचन करें